बहुत बहुत धन्यवाद का आसिफ रशीद यूट्यूब चैनल पे मेरे साथ हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिगा आप वीडियो शेयर करें और हो सके तो अपना कॉमेंट भी जरूर कॉमेंट बॉक्स में जाईएगा हमें जरूर बताइएगा आप क्या सोचते हैं के प्रदीश के अंदर पिछले वर्शाप देखेंगे तो जुलाई के महीने से हम निरंतर देख रहे हैं कि कारवाईयां प्रशासन की तरफ से की जा रही हैं और सबसे बड़ी बात है कि कहीं पर देश या राज्य विरुद गदिवतियां अगर कहीं पर रही हूं वर्तमान स गरफ से नौ टीचर्स को हटा दिया गया और कुछ लोग इससे पॉजिटिव रेस्पॉंस के तौर पर भी देखते हैं अगर एड्मिन्सिर्टी पार्ट पर आप देखेंगे प्रशासन ने जिन नौ लोगों को हटाया है उनमें एक महीला टीचर हैं 28 तारीक को I think June या पर जून या जुलाई दोरों में से एक महीना है 2014 में US छुट्टी पे जाती है 6 महीने के लिए वहां से वापस आने के लिए 6 महीने और वो लेती हैं extend करते हैं अपनी छुट्टी को लेकिन तब से आज तक स्कूल नहीं आए बताइए salary कि इस बात की वो ले रहें बहुत अ 2017 से स्कूल ही ने गए तो unauthorized जो absentees हैं उनको आज उन पर प्रशासन की तलवार लटके उन सभी को हटा दिया गया है और बहुत अच्छा नेरने कुछ लोग इसे मान रहे हैं कुछ लोगों का ये मानना है कि शायद प्रशासन को कारवाई में थोड़ी और जल्दी करनी च इस समय में ऐसा भी हो सकता है कि केंदर शासन के अंदर चुनाव के बाद जब एक सरकार बनेगी तो इस तरह की कारवाईया और भी धीमी पड़ सकती है लेकिन कारवाई इस समय जितनी हो रही है वो एक हद से ठीक है लेकिन बहुत सारे लोगों को ये कहकर आपका रिष्ट कहीं आतंक्यू के साथ था इस तरह की गतिवितियों में वो अगर कहीं लिप था तो उसको साइड कर देना नौकरी से हटा देना थोड़ा सा उनके परिवार का भी सोचना पड़ेगा बरहाल आज का जो ओर्डर हो उसमें बहुत अद तक पॉजिटिव रिस्पॉंस है नौ करी सिम